नमस्कार, welcome to ex serviceman India YouTube channel. आज का इस वीडियो में जो इम्पोर्टेंट जानकारी आपको मिलने वाला है वो इस प्रकार है। जब भी किसी जॉब रिलेटेड वीडियो मैं पोस्ट करता हूँ, वहाँ बहुत सारे क्वेरीज आता है। आज उन्हीं में से एक क्वेरी ऐसे है जो कि आप सबका दिल में है और आप सब वो जानना चाहते हैं। सो फ्रेंड्स, ये सवाल था कि रिटायर्ड होने का बाद कितने साल तक हम Ex serviceman कोटा अवेल कर सकते हैं। सो, दोस्तों, आप सब जानते हैं कि Ex serviceman कोटा आप केवल मात्र एक ही बार इन जनरल अवेल कर सकते हैं, यानी कि एक ही जॉब आपको Ex serviceman कोटा यूज करके मिल सकता है। हाँ, 2014 अगस्त में जो अमेंडमेंट इशू हुआ था, इसके तहत आप अगर इस जॉब में आपका जो प्रेजेंट जॉब है, फर्स्ट जॉब है, उस जॉब में ज्वाइन करने से पहले जितने सारे जगह में आपने अप्लाई किया और रिजल्ट वेटिंग है, ऐसे ही कोई रिजल्ट अगर निकल चुका है, आप वहाँ सिलेक्ट हो गया, तो फिर आप दूसरा जॉब में ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो गया कि आप कितने बार रिजर्वेशन कोटा आप अवेल कर सकते हैं। अब सवाल यह है कि कब तक कर सकते हैं। देखिए, आप रिटायर हुए आज या 10 साल पहले, 20 साल पहले या 30 साल पहले, कभी भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप कब रिटायर किया, इसके साथ आप कब एम्प्लॉयमेंट ज्वाइन कर रहे हैं, री एम्प्लॉयमेंट ले रहे हैं, इसका कोई रिलेशन नहीं है। जब तक स्पेसिफिक कोई डिपार्टमेंट ये ना कह देता है कि आपका रिटायरमेंट विद इन 2 इयर्स या विद इन 3 इयर्स होना चाहिए। In general government of India का तरफ से ऐसे कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है कि आप रिटायरमेंट का बाद विद इन दिस पीरियड आपको जॉब ज्वाइन करना ही होगा, अदरवाइज आप Ex serviceman कोटा नहीं ले सकते हैं करके ऐसे कोई स्टेटमेंट नहीं है, कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है, कोई ऑर्डर्स नहीं है। सो दोस्तों, ये आपको क्लियर हो गया होगा कि आप रिटायर कभी भी हो, इसके साथ Ex serviceman कोटा अवेल करने का कोई कनेक्शन नहीं है। जब तक वो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट जहां आप ज्वाइन करने जा रहे हैं वो अपना नोटिफिकेशन में ये क्लियरली नोटिफाई किया हो। अगर मान लीजिए आप एक्स वाई जेड किसी डिपार्टमेंट में अप्लाई करने जा रहे हैं और वहां पे ये बताया गया कि जो Ex serviceman 3 साल का अंदर अंदर रिटायर हुए वही अप्लाई कर सकते हैं, तो फिर ये इंस्ट्रक्शन केवल मात्र इसी डिपार्टमेंट का पर्टिकुलर इसी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल होगा, ना कि सबके लिए लागू होगा। सो फ्रेंड्स, ये क्लियर है आपका मन में जो डाउट था, जो सवाल था। ऐसे इसी तरह और भी कोई सवाल होगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, कोशिश करेंगे इसका भी जवाब ढूंढने का।
Ex serviceman का रिलेटेड जितने भी ऑर्डर्स और इंस्ट्रक्शन है, वेलफेयर का जितने भी लेटर्स है, सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा हमारा वेबसाइट www.vikasday.com। वहाँ पे Ex Serviceman Welfare करके एक टैब है, वहाँ क्लिक करने से आपको Ex Serviceman का रिलेटेड सभी न्यूज़, सभी इंफॉर्मेशन, सभी ऑर्डर्स एंड सर्कुलर्स आपको मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।